Cause I just wanna go, go, go to the deep end. I just wanna go.
अगर फ्रेंड्स आपके पास Realme का 10 pro plus है तो फ्रेंड्स इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं इस फोन के top 60 plus tips and tricks और कुछ Hidden Features जिनका यूज करके आप इस फोन को और भी अमेजिंग तरीके से यूज कर सकते हो और भी यूनिक इस फोन को बना सकते हो। जैसा कि ये फोन आपको काफी यूनिक देखने को मिलता है, इसकी डिजाइन वगैरह और इसकी डिस्प्ले वगैरह काफी यूनिक आपको देखने को मिल जाती है। बट यहाँ पे कुछ आपको ऐसे फीचर भी देखने को मिल जाते हैं इस फोन के अंदर जिनका यूज करके इस फोन को और अमेजिंग तरीके से आप यूज कर सकते हो। तो चलिए फ्रेंड्स इस वीडियो को शुरू करते हैं, जानते हैं इस फोन के अमेजिंग Hidden Features के बारे में। आप इस फोन की स्क्रीन को डबल टैप करके स्क्रीन को ऑफ कर सकते हो। इस फीचर को ऑन करने के लिए स्क्रीन पर टैप एंड होल्ड कीजिए। यहाँ साइड कर पे आपको देखने को मिलेगा मोर, मोर पर क्लिक करना है। इसके बाद आप देख को देखने को मिलेगा डबल टैप टू लॉक। इस फीचर को जब आप ऑन कर देते हैं तो स्क्रीन को डबल टैप कराएंगे, आपकी स्क्रीन लॉक हो जाएगी। अगर आप चाहते हो डबल टैप करके स्क्रीन को ऑन करना तो ये भी फीचर इस फोन के अंदर आपको मिल जाएगा, इसको भी आप ऑन कर सकते हो। तो स्क्रीन पर आपको फिर से प्रेस एंड होल्ड करना है या साइड करने पे मोर पर आपको फिर से क्लिक करना होगा। जिसके बाद आप स्क्रॉल डाउन कीजिए, double tap to back off turn on screen को ऑन कर लीजिए। अब आप डबल टैप करके स्क्रीन को लॉक कर पाएंगे, डबल टैप करके स्क्रीन को ऑन कर पाएंगे। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स एक ही स्क्रीन पे आप दो ऐप्स को सेम टाइम में यूज कर सकते हो, मतलब एक ही एक ही समय में आप दो ऐप्स को यूज कर पाएंगे। इसके लिए आप पहले किसी भी एक ऐप्स को ओपन कीजिए, इसके बाद थ्री फिंगर लेकर आपको इस तरह से अप करना है। थ्री फिंगर से अप करने पे आपका ये फोन स्प्लिट स्क्रीन में ऑन हो जाएगा, उस ऐप्स को ऑन कर देगा। अब नीचे की ओर किसी भी दूसरे ऐप्स को आप ओपन करा सकते हो कुछ इस तरह से। अब आप दो ऐप्स को सेम टाइम में यूज कर सकते हो। अब जैसे कि ऊपर यूट्यूब, ऊपर और नीचे की साइड आपको प्ले स्टोर देखने को मिल रहा है। आप चाहें किसी एक ऐप्स को आप ज्यादा एरिया में भी यूज करना तो वो भी कर सकते हैं। इस तरह से क्लिक करा के आप किसी एक ऐप्स को ज्यादा एरिया में भी ला सकते हो। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको फ्लोटिंग विंडो का भी सपोर्ट मिल जाता है। फ्लोटिंग विंडो ओपन करने के लिए पहले किसी भी ऐप फ्लोटिंग विंडो में ऐप्स को यूज करने के लिए किसी ऐप्स को ओपन कीजिए, रीसेट बटन को प्रेस करके आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है। यहाँ फ्लोटिंग विंडो देखने को मिलेगा, यहाँ क्लिक कीजिए। आपका ये एप्लीकेशन कुछ इस तरह से फ्लोटिंग विंडो में देखने को मिल जाता है। अब नीचे की ओर किसी भी ऐप्स को आप यूज कर सकते हो, फ्लोटिंग विंडो आपकी इस तरह से ओपन रहेगी। इसका आप यहाँ पे रिसाइज वगैरह कर सकते हैं, इस पर क्लिक करेंगे तो और भी ये लार्ज हो जाता है। इसके अलावा आप इसको क्लोज यहाँ से क्लिक कर, कर सकते हैं। फुल स्क्रीन करना चाहते हैं तो यहाँ इस आइकन पर क्लिक करेंगे तो ये फुल स्क्रीन में भी आपका आ जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे आपका जो रीसेंट बटन प्रेस करने पे इसका कंटेंट शो होता है इस ऐप्स का, आप चाहे तो उसको भी हाइड कर सकते हैं। जिसके लिए आप थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे और ये देखने को मिलेगा हाइड कंटेंट, इस पर क्लिक कर देंगे तो इसका कंटेंट जो भी होगा वो आपको शो नहीं होगा। इस तरह से आप इसको हाइड कर सकते हैं। रिसेंट में जो ऐप्स आपको देखने को मिल रहे हैं इनको आप किसी को भी लॉक कर सकते हो, मतलब चाहते हैं आपके सभी ऐप्स आपके यहाँ से क्लोज नहीं होना चाहिए तो आप जिस ऐप्स को भी लॉक करना चाहें वो कर सकते हैं। इसलिए थ्री डॉट पर क्लिक करके लॉक पर क्लिक कर लीजिए। अब सभी ऐप्स आपके क्लोज हो जाएंगे, जो भी आपने लॉक किए होंगे वो क्लोज नहीं होंगे। तो इस तरह सभी को क्लोज कर सकते हैं, जो भी लॉक किए वो आपके क्लोज यहाँ से नहीं होते हैं। इस फोन में स्क्रीनशॉट लेने के आपको सात अलग-अलग तरीके देखने को मिल जाते हैं। थ्री फिंगर से डाउन करने पे स्क्रीनशॉट ले सकते हो। इसके अलावा इस फोन में आपको लॉन्ग स्क्रीनशॉट लेना है तो आप वो भी बना सकते हैं। उसके लिए आप चले जाइए लॉन्ग स्क्रीनशॉट एरिया में।
और बस जहाँ के एक स्क्रीनशॉट को क्लिक कीजिए। स्क्रॉल पर क्लिक करके आप इसको स्क्रॉल करा सकते हैं अपने हिसाब से ही, वैसे ही ऑटोमेटिकली होता है। इसको स्क्रॉल करा के आप इस तरह से लॉन्ग करके यहाँ पे डन कर दीजिए, लॉन्ग स्क्रीनशॉट सेव हो जाएगा। इस फोन में आपको ये भी फीचर मिलता है, केवल आप चाहें इस एरिया का स्क्रीनशॉट लेना तो वो भी बना सकते हैं, जिसके लिए स्क्रीन पर थ्री फिंगर से होल्ड रखना होगा। आपके सामने फिर कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल जाता है। अब किस एरिया का आपका स्क्रीनशॉट चाहिए वो अब आप यहाँ से इस तरह से सेलेक्ट कर सकते हैं जिस एरिया का आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं। इसके बाद इस आइकन पर क्लिक करके इसको सेव कर पाएंगे। अगर कुछ एडिट वगैरह करना है या ब्लर वगैरह करना चाहते हैं किसी चीज को तो आप वो भी कर सकते हैं। यहाँ क्लिक करके जैसे कि आपको ये शो नहीं कराना तो इस तरह से ब्लर भी कर सकते हैं। यहाँ पे और भी ऑप्शन है, बाद में और भी क्रॉप कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे शेयर वगैरह करना तो इस आइकन पर क्लिक करके कर सकते हैं। यहाँ से क्लिक करके आप इसको सेव कर सकते हैं। इस फोन में आप एरिया को अपने हिसाब से सेलेक्ट करके भी स्क्रीनशॉट को बना सकते हैं, जिसके लिए फिर से स्क्रीन पर थ्री फिंगर से होल्ड करके रखना होगा। इस ऑप्शन पर सेलेक्ट करके अब आप अपने एरिया को सेलेक्ट कर लीजिए जिस एरिया का आप स्क्रीनशॉट को लेना चाहते हैं। तो इस तरह से भी स्क्रीनशॉट आपको देखने को मिलेगा। सेव करने के लिए यहीं पर क्लिक करना तो ये सेव आपका हो जाएगा। इस फोन में volume down button and power button जब आप एक साथ प्रेस करते हैं तब भी आप इस फोन में स्क्रीनशॉट को ले पाएंगे। आपका जो कंट्रोल पैनल आपको देखने को मिलता है इसको जब आप ओपन करेंगे यहाँ पे आपको, आपको देखने को मिलेगा स्क्रीनशॉट। यहाँ पर भी क्लिक करके इस फोन में स्क्रीनशॉट को आप बना सकते हो। आपके जो होम स्क्रीन पे आपको ऐप्स देखने को मिल रहे हैं इनका आइकन वगैरह चेंज कर सकते हो और यहाँ पे इफेक्ट्स वगैरह को बहुत आसानी से ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पे अगर आइकन वगैरह स्टाइल आपको चेंज करना है तो उसके लिए आप फोन की सेटिंग में जाइए, यहाँ से आपको स्क्रॉल करने भी वॉलपेपर एंड स्टाइल के लिए सेलेक्ट करना है, जिसके बाद आप यहाँ से अलाउ करेंगे और सभी कंडीशन को आपको अलाउ कर देना है। अगर आपको आइकन स्टाइल वगैरह चेंज करना है तो आप आइकन्स पर क्लिक करिए और यहाँ पे तीन स्टाइल आपको मिल जाएंगी जो कि डिफॉल्ट में पहले से सेलेक्ट की हुई मिल जाती हैं। अगर चाहें तो अपने हिसाब से भी आप स्टाइल को बना सकते हैं, जिसके लिए आप कस्टम पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आपको अलग-अलग शेप देखने को मिलेंगे, जिस शेप में आप यहाँ पे अपने ऐप को देखना चाहते हैं उस शेप के लिए आपको सेलेक्ट करना है। यहाँ पे आप इसको रिसाइज वगैरह भी कर सकते हैं, जिसके लिए आप स्क्रॉल करने पर यहाँ पे आइकन साइज, इसके अलावा यहाँ पे इसका जो नाम रहेगा ऐप्स का उसका आप नेम वगैरह लार्ज एंड स्मॉल कर सकते हैं। ये सब ऑप्शन मिल जाएंगे, जो भी आपको अच्छा लगे यहाँ से आप अपने हिसाब से कस्टमाइज करके इसको अप्लाई कीजिए। तो कुछ इसी तरीके के आपके ये ऐप्स आपको देखने को मिल जाएंगे जो कि अभी आप देख सकते हो। जो आपका कंट्रोल पैनल है यहाँ पे जो आपको कलर देखने को मिल रहा है इन कलर को आप बदल सकते हो, इसका जो शेप देख रहे हो आप इसको भी चेंज कर सकते हो। तो इसके लिए आपको फिर से फोन की सेटिंग में जाना होगा, आपको फिर से वॉलपेपर एंड स्टाइल पर क्लिक करना है, जिसके बाद स्क्रॉल करेंगे तो आपको देखने को मिलेगा कलर। कलर पर क्लिक करके आप यहाँ से किसी भी कलर को सेलेक्ट कर सकते हैं, जो भी कलर आपने सेलेक्ट किया है वो यहाँ कलर आपको देखने को मिलेगा। अगर इसका आप शेप चेंज करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। इसके लिए आपको यहाँ से वापस आना होगा, जिसके बाद आपको देखने को मिलेगा क्विक सेटिंग। इस पर जब आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको कुछ इस तरह से शेप देखने को मिलेंगे, जिस शेप में आपको अपने जो कंट्रोल पैनल है वो देखने को मिल रहे हैं उनको किसमें सेट करना उसको आप यहाँ से आके कर सकते हैं। इसके अलावा जो भी वॉलपेपर आपने सेट किया हुआ है उसमें जितने कलर हैं उस कलर के हिसाब से भी आपके जो यहाँ पे कलर देखने को मिल रहे हैं उनको चाहे तो उनको भी आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं, जिसके लिए आप यहाँ कलर वॉलपेपर पर क्लिक करके ओके करेंगे तो यहाँ पे जितने भी कलर रहेंगे वॉलपेपर के अंदर उसके हिसाब से आपके वॉलपेपर के कलर यहाँ पे सेट हो जाएंगे जो भी आपने यहाँ पे सेट किया हुआ है। तो इस तरह से भी आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं, नहीं डिफॉल्ट को लिए भी आप यहाँ से चेंज कर पाएंगे। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट देखने को मिलता है, तो उसमें आप जो फिंगरप्रिंट एनिमेशन है उसको बदल सकते हैं और फिंगरप्रिंट एनिमेशन जो साउंड होता है उसको ऑन कर सकते हैं। तो इन सब फीचर को ऑन करने के लिए आपको फिर से फोन की सेटिंग में जाना होगा और यहाँ से आपको वॉलपेपर एंड स्टाइल के लिए क्लिक करना है। स्क्रॉल डाउन करने पे आपको फिंगरप्रिंट एनिमेशन के लिए क्लिक करना होगा। अब जो भी एनिमेशन आपको यहाँ पे आके अच्छा लग रहा है देखने को वो आप सेलेक्ट कर लीजिए। फिर आप इसका अगर एनिमेशन साउंड को ऑन करना चाहते हो तो यहाँ से आपको वापस आना होगा। वापस आने पर आपको देखने को मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर क्लिक करना है। स्क्रॉल डाउन करने पर यहाँ आपको हैप्टिक एंड टून के लिए क्लिक करना है। स्क्रॉल डाउन करने पे देखने को मिलेगा फिंगरप्रिंट एनिमेशन साउंड, इसको आप यहाँ से आके ऑन कर दीजिए। आप फिंगरप्रिंट को टच कराएंगे आपका एनिमेशन साउंड चालू हो जाएगा और फिंगरप्रिंट एनिमेशन को आप बदल पाएंगे। इस फोन में फ्रेंड्स आपको अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट देखने को मिलता है, तो उस फिंगरप्रिंट की मदद से आप किसी भी ऐप्स को भी एक्सेस कर सकते हो। जैसे कि फिंगरप्रिंट तो आप अनलॉक कराएंगे तो डायरेक्टली किसी भी ऐप्स को आप ओपन करा सकते हैं। तो उसको चालू करने के लिए आपको फोन में की सेटिंग में जाना है और यहाँ से स्क्रॉल डाउन करने पर आपको देखने को मिलेगा स्पेशल फीचर, इस पर क्लिक कीजिए, क्विक लॉन्च देखने को मिलेगा, यहाँ क्लिक करके इस फीचर को ऑन करना है। अब यहाँ पे एडिट का ऑप्शन दिख जाएगा, आप इस पर क्लिक करके किसी भी ऐप्स को लगा सकते हैं जो भी ऐप्स आप ज़्यादा यूज करते हैं। तो पहले इन ऐप्सों को आप यहाँ से इस तरह से क्लिक करके रिमूव कर सकते हैं। ऐप्स पर क्लिक करके जो भी ऐप्स आपके फेवरेट हैं उनको आप यहाँ से क्लिक करा के इस तरह से ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो भी ऐप्स आपने ऐड किए हैं उनको आप फिंगरप्रिंट की मदद से एक्सेस कर पाएंगे। तो चलिए यहाँ पे ऐड कर लेते हैं, फिर आपको दिखाएंगे किस तरह से इनको एक्सेस करना है। तो यहाँ पे हमने ऐप्स को सेलेक्ट किया है, इस तरह से सेलेक्ट करके इस आइकन पर क्लिक कर लीजिए। अब फिंगरप्रिंट की मदद से जैसे आप अपने फिंगर को टच कराएंगे स्क्रीन पर तो आपको प्रेस करके रखना है और यहाँ पे फिर कुछ देख पाओगे इस तरह से फीचर आपके सामने आ जाएंगे। आप किस ऐप्स को आप यूज करना चाहते हो उसको आपको ओपन करना है, तो इस तरह से डायरेक्टली उस ऐप्स को इस तरह से एक्सेस कर पाओगे। तो यहाँ पे किसी भी ऐप्स को आपने सेट किया हुआ है, आप उसको अनलॉक करने के साथ इसके अंदर प्रेस करके रखना है और इस तरह से अपने फिंगर मूव कराना है, तो आप किसी भी ऐप्स को एक्सेस कर पाओगे जो भी आपने यहाँ पे सेट करके रखे हुए हैं। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको जेस्चर के काफी अच्छे फीचर्स अवेलेबल हो जाते हैं, जैसे कि आप लॉक स्क्रीन पर ओ टाइप करने पे कैमरा ऐप्स को ओपन करा सकते हैं। इसी तरीके से आप लॉक स्क्रीन पे ही डायरेक्टली अपनी फ्लैश लाइट को ऑन कर सकते हैं। ये सब फीचर आपको इस फोन में अवेलेबल मिल जाते हैं। तो उनको चलिए कैसे ऑन करेंगे इसके बारे में चलिए जान लेते हैं। आपको उसके लिए फोन की सेटिंग में जाकर स्क्रॉल डाउन करना है, यहाँ आपको एडिशनल सेटिंग पर क्लिक करना होगा। जेस्चर एंड मोशन पर आप क्लिक कीजिए और यहाँ से सारी कंडीशन के लिए आपको अलाउ करना है। स्क्रीन ऑफ जेस्चर पर क्लिक करना होगा। अब यहाँ आपको देखने को मिलेगा draw an O to open camera. इस फीचर को जब आप ऑन करेंगे एंड गॉट इट पर क्लिक करेंगे तो लॉक स्क्रीन होने पर भी आप कैमरा ऐप्स को डायरेक्ट ऑन करा सकते हैं ओ टाइप करने पर। आपका कैमरा ऐप्स कुछ डायरेक्टली कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा। आप यहाँ पर ओके कीजिए तो कुछ इस तरह से फास्टली अपने कैमरा ऐप्स को ओपन कर सकते हैं। इसी तरह से आपको एक और फीचर यहाँ मिल जाएगा draw A B to open turn on flash light. इस फीचर को आप यहाँ से क्लिक करके ऑन कर लीजिए। आप लॉक स्क्रीन होने पर जैसे आप बी के लिए स्वाइप करेंगे आपकी फ्लैश लाइट डायरेक्टली ओपन हो जाएगी। तो इस तरह से फ्लैश लाइट को ऑन करा सकते हैं। आपको सिर्फ लॉक स्क्रीन पे बी स्वाइप करना है, आपकी फ्लैश लाइट ऑन हो जाएगी। आप इस फोन के अंदर लॉक स्क्रीन होने पर भी गाने को प्ले कर सकते हो, स्क्रीन आपकी अनलॉक नहीं होगी, डायरेक्ट गाने को आप प्ले कर सकते हो। इस फीचर को ऑन करने के लिए आपको सेटिंग में जाना है, स्क्रॉल डाउन करके आपको फिर से ही यहाँ पे एडिशनल सेटिंग पर क्लिक करना होगा। एडिशनल सेटिंग पर क्लिक करने के बाद आप एडजस्ट एंड मोशन पर क्लिक कीजिए।
स्क्रीन ऑफ जैसे पर जाने के बाद आपको म्यूजिक कंट्रोल वाले ऑप्शन को ऑन करके गॉट पर क्लिक करना है। गाने को प्ले करने के लिए लॉक स्क्रीन कीजिए और टू फिंगर से डाउन करने पे आप गाने को प्ले कर पाएंगे। गाने को नेक्स्ट कर सकते हैं लॉक स्क्रीन पर ही, आपको इस तरह से क्लिक करना होगा, गाना नेक्स्ट हो जाएगा। गाने को प्ले भी इस तरह से क्लिक करके करा सकते हैं। इसी तरीके से आप यहाँ पे अपने हिसाब से अपने ऐप्स को भी लगा सकते हैं। तो इसके लिए आप यहाँ देख सकते हैं मोर के ऑप्शन में जाने के बाद ड्रॉ ए से आप किसी भी ऐप्स को सेट कर सकते हैं। इसके लिए आप यहाँ पे गॉट पर क्लिक कीजिए, पहले इसको ऑन कीजिए और इस साइड क्लिक कीजिए। अब अनलॉक कर सकते हैं एक को टाइप करने पे, कॉल को लगा सकते हैं डायरेक्टली। कोई भी आपका नंबर ऐसे जिसको आप कॉल करना चाहें तो एक यहाँ पे कॉल पे सेलेक्ट करके कॉन्टैक्ट में से किसी भी नंबर को सेट कर सकते हैं। इसके अलावा किसी आप फेवरेट ऐप्स को लगाना चाहें तो आप यहाँ पर क्लिक करके किसी भी ऐप्स को भी सेट कर सकते हैं जो कि यहाँ पे आपको अवेलेबल मिलेंगे। जैसे मैंने प्ले स्टोर को सेलेक्ट किया है, ये टाइप करूंगा डायरेक्टली मेरा प्ले स्टोर यहाँ से ओपन हो जाएगा। तो इस तरह से डायरेक्टली किसी भी ऐप्स को हम इस तरह से एक्सेस भी कर पाएंगे। तो यहाँ पे आपको और भी ऐसे फीचर्स मिल जाएंगे जिनको आप ऐड कर सकते हैं, जैसे कि स्लाइड अप पर क्या लगाना चाहते हैं, जैसे आप स्लाइड अप करेंगे कोई भी आप अपने जो भी ऐप्स वगैरह सेट किया उसको आप एक्सेस कर सकते हो, स्लाइड डाउन से कर सकते हो एंड लेफ्ट एंड राइट। इसके अलावा एम और डब्ल्यू के फीचर्स मिल जाते हैं जिनको आप अपने हिसाब से आके आप यहाँ से सेट करके इनका यूज कर सकते हैं। एक स्टेप आने पर आपको वापस यहाँ पर देखने को मिल जाएगा राइज टू बैक। इस फीचर को ऑन करेंगे तो ये फीचर काफी यूजफुल हो सकता है अगर आप अपने फोन को पिकअप करके स्क्रीन को डायरेक्टली ऑन करना चाहते हैं तो आपको ये फीचर ऑन करना है। जैसे ही फोन को आप पिकअप करेंगे स्क्रीन ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगी। तो इस तरह से फ्रेंड्स आप इस फीचर का यहाँ से यूज कर सकते हैं जो कि आपको राइज टू बैक वाला फीचर मिल जाता है। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको स्मार्ट कॉल के फीचर्स देखने को मिल जाते हैं जो कि यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा lift to ear answer calls का। इस फीचर को जब आप ऑन करेंगे तो आपके फोन पे कोई भी कॉल्स वगैरह आती है आप उसको आंसर करने के लिए स्क्रीन को टच करते हैं। तो इस फीचर को ऑन करने के बाद ये सब करने की आपको जरूरत नहीं रहेगी। सिंपल आपको क्या करना है, रिंग होते हुए फोन कान की ओर ले जाना है, ऑटोमेटिकली कॉल आपकी आंसर हो जाएगी। इसी तरीके से auto switch to ear receive का भी ऑप्शन मिल जाता है, ये भी सेम इसी तरीके से काम करेगा। अब जैसे कि हैंड फ्री स्पीकर पर आप किसी से भी बात करते हैं और बात करते करते कान की ओर अगर अपना फोन ले जाएंगे, ऑटोमेटिकली आपका फोन क्या करेगा, उस आवाज को आपके कान वाले स्पीकर में देना शुरू कर देगा। तो डायरेक्टली ऑटोमेटिक स्विच हो जाएगा आपकी आवाज आपके कान वाले रिसीवर के लिए। इसी तरीके से flip to mute incoming calls का भी फीचर मिल जाता है। इसको ऑन करने पे आप किसी भी कॉल को म्यूट कर सकते हैं। अगर कोई भी कॉल्स वगैरह आती है आपके फोन पे, आप चाहते हैं उसको म्यूट करना तो फोन को फ्लिप करेंगे, वो कॉल आपकी म्यूट हो जाएगी। तो इस तरह से इन फीचर का यूज करके इस फोन की कॉल को भी आप स्मार्ट कर सकते हो। इस फोन में आपको थ्री बटन नेविगेशन देखने को मिलते हैं। आप इन्हें हटा के इस फोन में जैसा नेविगेशन को सेट कर सकते हैं और जैसा नेविगेशन से आप किसी भी ऐप्स को भी एक्सेस कर सकते हैं। काफी यूजफुल फीचर ये रहने वाला है और आपको इस फोन का कौन सा फीचर बेस्ट लगा मुझे कमेंट करके वो जरूर से बताएं। तो चलिए इस फीचर के बारे में और जानते हैं। आपको फोन की सेटिंग में जाके स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करके आपको एडिशनल सेटिंग पर क्लिक करना होगा, जिसके बाद सिस्टम नेविगेशन पर क्लिक कीजिए। अब यहाँ आने के बाद आप जेस्चर पर क्लिक करेंगे तो आपके इस फोन के अंदर से नेविगेशन हाइड हो जाएंगे और जेस्चर नेविगेशन सेट हो जाते हैं। यहाँ एक लाइन देखने को मिलती है, इसको हाइड करने के लिए इस फीचर को ऑन कीजिए, आपकी लाइन हाइड हो जाएगी। इसके अलावा स्विच टू प्रीव्यू ऐप्स के लिए आपको ऑन करना है। आप जब भी किसी भी ऐप्स के अंदर होंगे, आप जिससे पहले आप उस ऐप्स का यूज कर रहे हो तो उसमें जाने के लिए आप सिंपल इस तरह से आपको क्लिक करना होगा।
तो एक ऐप से आप दूसरे ऐप्स के अंदर कुछ इस तरह से आ जाएंगे। अब वापस उस ऐप्स में जाना है तो यहाँ क्लिक करेंगे इस साइड से, तो इस तरह से आप वापस उसी ऐप्स के अंदर आ जाएंगे जिसका आप यूज कर रहे थे। तो ये काफी अच्छा यहाँ पे स्विच का ऑप्शन मिल जाता है, जो कि आप जेस्चर की मदद से आप इसका यूज कर सकते हैं। इसके अलावा आपको वाइब्रेट ऑन बैक नेविगेशन का ऑप्शन मिलेगा। जब आप इसको ऑन करेंगे तो फोन के जब बैक बटन का आप यूज करेंगे, इस तरह से क्लिक करेंगे तो आपका फोन वाइब्रेट भी हो जाएगा। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको वन हैंडेड मोड का भी सपोर्ट मिल जाता है। वन हैंड मोड में यूज करने के लिए इस फोन को आपको पहले सेटिंग में जाना होगा, स्क्रॉल डाउन करके आपको फिर से एडिशनल सेटिंग पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको वन हैंडेड मोड देखने को मिलेगा। यहाँ से आके इसको ऑन कीजिए। अब इस फोन को वन हैंडेड पर लाने के लिए आपको इस तरह से क्लिक करना होगा, आपका फोन वन हैंडेड मोड पे ऑन हो जाएगा। अब इसको एक हाथ से बहुत आसानी से आप यूज कर सकते हैं कुछ इस तरह से। तो यहाँ पे आपके इस फोन में पहले जैसा नेविगेशन सेट होना चाहिए, तभी इस फोन के आप जैसा नेविगेशन की मदद से ही आप इस फोन को वन हैंडेड मोड पे यूज कर पाएंगे। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट देखने को मिलता ही है। तो यहाँ पे आप अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट की मदद से आप हार्ट बीट को चेक कर सकते हो। तो इसको चेक करने के लिए पहले फोन की सेटिंग में जाइए, स्क्रॉल डाउन करके लास्ट में रियलमी लैब पर क्लिक कीजिए। इसके बाद आपको हार्ट रेट पर क्लिक करना है, यहाँ से एग्री एंड कंटिन्यू पर क्लिक करना है। अब आपको अपना फिंगरप्रिंट यहाँ पे टच करके रखना है, तो आपकी हार्ट रेट क्या चलेगी वो आप यहाँ पे देख पाओगे। तो इस तरह से आपको हार्ट रेट वगैरह चेक करना है, तो यहाँ पे आप ये क्लिक करके चेक कर सकते हैं कितनी आपकी हार्ट रेट यहाँ पे काम कर रही है। तो यहाँ पे ये काफी यूनिक फीचर इस फोन के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि काफी यूजफुल भी है। रियलमी लैब के अंदर आपको डुअल मोड ऑडियो का भी सपोर्ट मिल जाता है। इस फोन में क्या है, जैसे कि आप किसी भी ब्लूटूथ से गाने वगैरह प्ले करके रखे हुए हैं, अब आप सुनना चाहते हैं अपने ईयरफोन से भी वही गाने, तो सिंपल आपको यहाँ पे डुअल मोड ऑडियो के लिए क्लिक करना है। अब आपको ईयरफोन लगा लेना है, तो दोनों ऑडियो आपकी यहाँ पे शेयर हो जाएंगी, ब्लूटूथ पे भी शेयर होगी आपकी ऑडियो, और जो भी ईयरफोन वगैरह आपने प्लग इन कर रखी है फोन के अंदर, आप उस पर भी उसी ऑडियो को सुन पाएंगे। तो ये एक यूनिक फीचर इस फोन के अंदर आपको अच्छा ही अलग से देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको स्लीप कैप्सूल का ऑप्शन रहता है, जिसको आप यहाँ पे सेट करके अपने हिसाब से इस फोन को शेड्यूल वगैरह पे सेट कर सकते हैं। इस फोन की जो बैटरी स्टाइल है आप इसको चेंज कर सकते हो। इसके अलावा इस फोन में अगर आप ये जानना चाहते हो आपके फोन में क्या नेट स्पीड आपको देखने को मिल रही है, तो आप उसको भी ऑन कर सकते हो। तो बैटरी स्टाइल को चेंज करने के लिए फोन की सेटिंग में जाना होगा, यहाँ नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार पर क्लिक करना होगा, जिसके बाद स्टेटस बार पर क्लिक करना है। इसके बाद आप देखोगे यहाँ पे बैटरी स्टाइल का ऑप्शन अवेलेबल रहेगा, यहाँ क्लिक करके तीन अलग अलग तरह से आप बैटरी स्टाइल को यहाँ पे लगा सकते हो। तो वर्टिकल, यहाँ पे एंड लूप, ये सब ऑप्शन मिलेंगे। जब आप लूप को सेलेक्ट करते हैं तो बैटरी स्टाइल कुछ इस तरह से आपको यहाँ नजर आ जाएगी। इसके अलावा अगर आप यहाँ पे इस फोन में नेट स्पीड के बारे में जानना चाहते हैं कि आपका फोन में नेट स्पीड क्या आ रही है, तो आप रियल टाइम नेट स्पीड को ऑन करा के क्या फोन में नेट स्पीड आएगी वो अपने स्टेटस बार में देख पाओगे। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आप वाईफाई के सहित अपने हॉटस्पॉट को भी सेम टाइम में यूज कर सकते हो। जैसे कि वाईफाई को ऑन किया हुआ है, अब आप अपने हॉटस्पॉट के जरिए किसी को वाईफाई वगैरह शेयर करना चाहते हैं तो अपनी हॉटस्पॉट को भी आप ऑन करा सकते हैं। तो दोनों चीजें एक साथ आप यहाँ पे यूज कर पाएंगे। किसी वाईफाई से कनेक्ट होने के बाद भी आप अपने हॉटस्पॉट की मदद से किसी को भी नेट शेयर वगैरह कर सकते हैं बहुत आसानी से। इस फोन में जो आपको कंट्रोल बार यहाँ पे देखने को मिल रहा है, इनको आप और भी यहाँ पे ऐड कर सकते हो और भी एडिट कर सकते हो। तो इसके लिए थ्री डॉट पर क्लिक करके एडिट टाइटल पर क्लिक कीजिए।
अब किसी भी कंट्रोल को आप यहाँ से इस तरह से कहीं भी मूव करा सकते हैं, कहीं भी रख सकते हैं। नीचे आपको मोर कंट्रोल देखने को मिलेंगे, जिनमें से आप जो भी यहाँ पे ऊपर की ओर ऐड करना चाहें तो यहाँ क्लिक कर लीजिए, वो आपकी ऊपर की ओर ऐड हो जाता है। इसके अलावा आप डायरेक्टली यहाँ पे कुछ ऐप्स को एक्सेस कर सकते हैं, ओटीजी वगैरह ऑन करा सकते हैं। ये सभी शॉर्टकट्स आपको नीचे की ओर मिलेंगे, जिनको आप यहाँ पे ऊपर की ओर ऐड करके इनका यूज कर सकते हैं। अब जैसे कि आपका इस फोन में ओटीजी कनेक्शन आपको सर्च करना पड़ेगा, तो यहाँ पे आप ऐड करके डायरेक्टली इसको ऑन करा सकते हैं। इसी तरीके से आप माइक वगैरह को एक्सेस कर सकते हैं, क्लॉक्स को ऐड करा सकते हैं। ये सभी ऑप्शन आपको नीचे की ओर जाने पर देखने को मिलेंगे, इनको आप यहाँ पे ऐड करके यूज कर पाएंगे। इस फोन में अगर आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग सेटिंग करना है तो अब आपको अपने कंट्रोल पैनल को ओपन करना है, ये स्क्रीन रिकॉर्डर देखने को मिलेगा, उस पर टैप एंड होल्ड करना है। तो यहाँ पे आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा रिकॉर्ड सिस्टम साउंड का ऑप्शन ऑन, ये ऑन रहेगा तो जब आप, आप भी रिकॉर्डिंग करेंगे तो फोन के अंदर जो भी चलेगा वो रिकॉर्ड हो जाएगा ऑडियो। आप चाहते हो जो आप बोले वो भी रिकॉर्ड होना चाहिए आपका ऑडियो, तो आप इस फीचर को ऑन करा के इस फीचर को भी ऑन करा सकते हैं, दोनों ऑडियो एक साथ रिकॉर्ड कर सकते हैं। डेफिनेशन के ऑप्शन पर क्लिक करके जो वीडियो रेजुलेशन रहेगा आप उसको यहाँ आके सेट कर सकते हैं, किस क्वालिटी आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग करना है इस फोन के अंदर, तो वो भी सेट कर पाएंगे। इसके अलावा इस फोन के अंदर आपको देखने को मिलेगा रिकॉर्ड फ्रंट कैमरा वीडियो का ऑप्शन। इसको ऑन करने पे आपका जो फ्रंट कैमरा है वीडियो रिकॉर्ड करते समय जो भी स्क्रीन रिकॉर्ड होगी आपकी, उसके साथ में आपका कैमरा भी काम करेगा, तो वीडियो के साथ साथ आप कैमरे की ऐप से भी डायरेक्ट वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हो। इसके बाद आपको स्क्रीन टचेस का ऑप्शन मिल जाता है। ये ऑन रहने पर आपकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग होते समय जहां जहां आपने टैप किया होगा वो स्क्रीन रिकॉर्डिंग को आप चेक कर सकते हो। तो इस तरह से फ्रेंड्स आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग सेटिंग देखने को मिलेगी। इस फोन के अंदर अपने फोटो और वीडियो को भी बहुत आसानी से हाइड कर सकते हो, जिसके लिए आपको गैलरी ओपन करनी होगी। यहाँ पे तीन ऑप्शन में से किसी पर टैप एंड होल्ड करके रखेंगे तो आपको प्राइवेसी पासवर्ड वगैरह सेट करना होगा। सेट पासवर्ड पर क्लिक करके आप यहाँ पे छह अंक का पासवर्ड सेट कर सकते हैं। इसके अलावा चार अंक का चाहे वो भी कर सकते हैं या फिर पैटर्न लॉक भी लगा सकते हैं, जिसके लिए use a different password type पर पहले क्लिक कीजिए। जो भी लॉक आप रखना चाहते हैं प्राइवेसी के लिए उस पर सेलेक्ट कीजिए। इसके बाद आपको लॉक सेट करना है, दो बार लॉक लगाना है एंड आपको यहाँ पे एक सिक्योरिटी क्वेश्चन सेट करना रहेगा। यहाँ पे टीचर नेम पूछा जाता है तो टीचर नेम डाल के आप इसको इस तरह से यहाँ पे क्लिक कर लीजिए, आपका ये सेव हो जाएगा। एंड गॉट इट पर क्लिक करना है। प्लस के आइकन पर जाने के बाद आपकी गैलरी दिखेगी, यहाँ पे जो भी फोटो या वीडियो को हाइड करना है उसको आप यहाँ क्लिक करके सेट एज प्राइवेट पर क्लिक कीजिए, ये हाइड हो जाएगी। इसके अलावा आपको एक और तरीका मिल जाता है हाइड करने का, जैसे कि आप एल्बम पर क्लिक करेंगे, जिस फोल्डर में से आपको फोटो या वीडियो हाइड करना है उस पर क्लिक करना होगा। अब जैसे कि आप ये फोटो हाइड करना चाहते हैं तो इस तरह से आप इस पर प्रेस एंड होल्ड कीजिए। प्रेस एंड होल्ड करेंगे तो यहाँ पे आपका ये सेलेक्ट हो जाएगा। आप मल्टीपल सेलेक्ट कर सकते हैं या फिर आप एक एक करके भी सेलेक्ट कर सकते हैं, तो आपको हाइड का ऑप्शन देखेगा, यहाँ क्लिक करना है तो ये आपका इस तरह से भी हाइड हो जाएगा। इनको एक्सेस करने के लिए तीनों में से किसी पर आप टैप एंड होल्ड करेंगे तो आपका प्राइवेसी पासवर्ड वगैरह आएगा, उसको लगा के आप अपने फोटो और वीडियो को एक्सेस कर पाएंगे। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आप अपने ऐप्स को भी बहुत आसानी से हाइड कर सकते हैं, जो कि काफी यूनिक फीचर है इस फोन का। तो उसके लिए आपको जाना है फोन की सेटिंग में, स्क्रॉल डाउन करके आपको प्राइवेसी ऑप्शन नजर आएगा, यहाँ क्लिक करके आप प्राइवेसी पर क्लिक करेंगे, हाइड ऐप्स नजर आएगा, यहाँ क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको एक प्राइवेसी पासवर्ड पहले सेट करना रहेगा, तो यहाँ पे जैसे आप ऑन करेंगे आपके सामने प्राइवेसी सेट करने के लिए बोला जाएगा। आप सेटिंग पर क्लिक करके प्राइवेसी पासवर्ड सेट कर सकते हैं, छह अंक का, अगर चाहें तो चार अंक का भी लगा सकते हैं, जिसके लिए आपको फिर से यहीं पर क्लिक करना होगा। अब यहाँ पे जो भी लॉक रखना चाहें प्राइवेसी के लिए वो क्लिक कीजिए एंड आपको लॉक वगैरह सेट करना है, जो भी आप लॉक रखना चाहते हैं, एक आपके टीचर नेम पूछा जाएगा सिक्योरिटी में, इसको आप सेट करके आप यहाँ पर क्लिक कर लीजिए। इसके बाद अब आपको एक एक्सेस कोड बनाना रहेगा जो भी ऐप्स आपने हाइड किए हैं उनको यूज करने के लिए ये कोड आपको डालना रहेगा। तो यहाँ सेटिंग पे जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह से इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पे आप एक अंक से लेकर सोलह अंक तक का कोई भी कोड डाल सकते हैं, चाहे आपका मोबाइल नंबर हो या फिर कुछ भी आप बना सकते हैं। तो एग्जाम्पल के लिए मैंने यहाँ पे डाल दिया zero zero four time and hash बाद में आपको टाइप करना होगा। आपके सामने इस तरह से इंटरफेस आएगा, आप इस आइकन पर क्लिक करके इसको सेव करा सकते हैं एंड डन कर दीजिए। आप किसी भी ऐप्स को हाइड करने के लिए इस तरह से क्लिक करना होगा, वो ऐप्स आपका हाइड हो जाएगा। इसको एक्सेस करने के लिए, यूज करने के लिए आपको यहाँ से वापस आके आपका जो डायलर है वो ओपन करना है। जो भी आपने कोड बनाया था, जैसे आप यहाँ पे टाइप टाइप करेंगे कोड के लिए और हैश टाइप करेंगे, आपके सामने हिडन ऐप्स आपको देखने को मिल जाएंगे। इस फोन में आपको ऐप लॉक का भी सपोर्ट मिल जाता है, सेम उसी तरीके से आप ऐप लॉक को भी लगा सकते हैं। तो आपको फिर से सेटिंग में जाके प्राइवेसी ऑप्शन पर क्लिक करके प्राइवेसी पर जाना है या ऐप लॉक पर क्लिक करके आपको अपना प्राइवेसी सेट कर लेना है, जो कि अभी मैंने आपको बताया था। तो जैसे आप इसको ऑन करेंगे तो यहाँ पे आपको जो भी ऐप्स लॉक करने हैं यहाँ पर क्लिक करके इनको आप यूज कर पाएंगे। अगर आपको फिंगरप्रिंट की मदद से अनलॉक वगैरह करना है या फिर फेस की, अ, बज-, अ, फेस लॉक से अनलॉक करना है तो आप सेटिंग आइकन पर क्लिक करके आप अनलॉक मेथड पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से इसको अनलॉक कर पाएंगे, जिससे भी आप इसको अनलॉक करना चाहें। इसके अलावा ऐप लॉक सेटिंग कर सकते हैं, जैसे कि हर बार क्लोज होने पर ऐप्स को ओपन किया जाए, हर बार लॉक पूछा जाए तो आप यहाँ पर क्लिक करके उसको भी यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। जब जितनी बार क्लोज करके ऐप्स को ओपन किया जाएगा उतनी बार लॉक पूछेगा। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको डार्क मोड का सपोर्ट मिल जाता है। डार्क मोड को सेट करने के लिए कंट्रोल पैनल को ओपन करेंगे तो यहाँ आपको देखने को मिल जाता है डार्क मोड। इसको क्लिक करके आप डायरेक्टली डार्क मोड को सेट कर सकते हैं। इसके अलावा आप चाहें तो उसको सनसेट टू सनराइज के लिए सेट कर सकते हैं। तो इस पर टैप एंड होल्ड करके रखेंगे तो यहाँ पे डार्क मोड सेटिंग नजर आएगी, यहाँ क्लिक कीजिए। तो यहाँ से आप अपने हिसाब से रख सकते हैं किस हिसाब से आपको ये सेट करना है, इसको बहुत अच्छे से कस्टमाइज कर सकते हैं। शेड्यूल पर क्लिक करके आप सनसेट टू सनराइज के लिए यहाँ पर क्लिक करके ऑन कर पाएंगे। तो जैसे ही नाइट होगा ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा, दिन निकलेगा वैसे ऑटोमेटिक ये डिसेबल हो जाएगा। तो इस तरह से सनसेट टू सनराइज के लिए आप यहाँ पे सेट कर पाएंगे। इस फोन के अंदर आपको डिस्प्ले क्वालिटी और ज्यादा इंप्रूव करने का ऑप्शन मिल जाता है। तो उसको इंप्रूव करने के लिए अपना कंट्रोल पैनल ओपन कीजिए। यहाँ पे आपको कहीं ना कहीं देखने को मिलेगा एक फीचर जो कि आपको ऑन करना रहेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे देखने को मिलेगा हाइपर विजन। इस पर आप जैसे टैप एंड होल्ड करेंगे तो आप इसकी सेटिंग में आ जाते हैं। तो सेटिंग में आने के साथ साथ आपको यहाँ पे डायरेक्टली सेटिंग करने का ऑप्शन मिल जाएगा। जैसे आप इस तरह से इस पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से ऑप्शन खुल जाएंगे। तो आपको सभी फीचर्स ऑन कर लेने हैं। पहले फीचर को ऑन करेंगे तो जो भी वीडियो वगैरह आप व्यू करेंगे इस फोन के अंदर तो आपके कलर्स जो रहेंगे वो एकदम बूस्टेड कलर आपको देखने को मिलेंगे। दूसरा नंबर आपका एच डी आर का रहता है। जैसे आप एच डी आर को ऑन करते हैं जो भी वीडियो एच डी आर सपोर्टेड होगी वो ऑटोमेटिकली एच डी आर में ऑन होगी और बूस्टेड कलर आपको उसमें दिखाई दे जाएंगे। इसके अलावा कोई वीडियो अगर वन ट्वेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट पर बनी हुई है तो आप उसको ऑन कर देंगे इस फीचर को, तो जो वीडियो आपकी वन ट्वेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट की होगी वो ऑटोमेटिकली वो ये फोन को डिटेक्ट करेगा ये फोन और ऑटोमेटिकली उस वीडियो को एकदम इंप्रूव करके आपका फोन चलाएगा। तो इस तरह से आपको ये फीचर सभी ऑन कर लेने हैं और आपकी क्वालिटी रहेगी डिस्प्ले की वो एकदम इंप्रूव हो जाएगी। बस इससे एक दिक्कत होने वाली है, इस फोन की जो बैटरी है वो काफी ज्यादा इंक्रीज हो गई। तो यहाँ पे आप जब भी इसका यूज करें, जब इस फोन में के अंदर कोई वीडियो वगैरह आप कंटेंट वगैरह यहाँ पे शो करा रहे हैं, देख रहे हैं, तभी आपको इस फीचर का यूज करना है। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको आई कंफर्ट भी देखने को मिल जाता है। उसको ऑन करने के लिए कंट्रोल पैनल को ओपन कीजिए, यहाँ कहीं ना कहीं आपको आई कंफर्ट देखने को मिलेगा। इसको क्लिक करके आप डायरेक्टली ऑन कर सकते हैं। यहाँ पे आप अपने हिसाब से शेड्यूल पे भी क्लिक कर सकते हैं। अगर ऑलवेज के लिए ऑन करेंगे तो आपकी डिस्प्ले पे जो पीलापन है वो ऑन हो जाएगा। अब कितना भी आप फोन को ज्यादा यूज करेंगे तो ज्यादा दिक्कत आपको नहीं आने वाली। और यहाँ पे आपकी जो डिस्प्ले कलर है इसका टेम्परेचर अपने हिसाब से आप रख सकते हो, तो उसके लिए आप टैप एंड होल्ड करेंगे इसके ऊपर तो कितना आप हाई एंड कितना लो रखना चाहते हैं टेम्परेचर को आप यहाँ से सेलेक्ट करके कर सकते हैं। तो ये भी आपको अच्छा फीचर्स देखने को मिल जाता है। इसके अलावा जो कलर्स हैं आप चाहें तो इनको ब्लैक एंड व्हाइट कर सकते हैं, जिसके लिए आप यहाँ क्लिक करेंगे तो आपका सारा कलर्स ब्लैक एंड व्हाइट पे ऑन हो जाएगा जब आप आई कंफर्ट का यूज करते हैं। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको स्मार्ट स्लाइड बार देखने को मिलता है। जब आप इसको इस तरह से ओपन कराएंगे तो यहाँ पे आपको अलग-अलग तरीके के कंट्रोल देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि डायरेक्टली स्क्रीनशॉट ले सकते हो, स्क्रीन रिकॉर्डिंग को कर सकते हो, स्क्रीन ट्रांसलेट कर सकते हो, फाइल को ओपन करा सकते हो। ये सब आपकी फ्लोटिंग विंडो में ऑन होंगे। जैसे कि आप इस पर क्लिक करेंगे ये आपका फ्लोटिंग विंडो में ऑन हो जाएगा। तो इस तरह से किसी भी ऐप्स के अंदर इन ऐप्स को आप यूज कर पाएंगे बहुत ही अच्छे से। जैसे कि आप सेटिंग में सेटिंग में आप क्लोज नहीं करना चाहते, आप किसी भी ऐप्स को यहीं पर एक्सेस करना चाहते हो तो स्मार्ट स्लाइड बार को ऑन कीजिए और अपनी फाइल को इस तरह से ओपन करा लीजिए। तो जो भी ऐप्स आपके यहाँ पे लगे हुए हैं वो आप डायरेक्टली यहाँ पे अपनी फ्लोटिंग विंडो में ला सकते हैं। अब इसको फुल स्क्रीन में चाहते हो तो यहाँ क्लिक करके डायरेक्ट फुल स्क्रीन कर ही सकते हैं। क्लोज करने के लिए यहाँ क्लिक कर देंगे तब ये आपका क्लोज भी हो जाएगा। तो यहाँ से आपको ये सारी फीचर्स मिल जाएंगे। यहाँ पे आप एडिट भी कर सकते हैं, जिसके लिए अपने ऐप्स को ओपन करके एडिट पे आपको क्लिक करना होगा। तो यहाँ पे आपको जो भी ऐप्स यहाँ पे ऐड करना है यहाँ क्लिक करके ऐड कर सकेंगे। यहाँ से किसी को रिमूव करना चाहते हो तो यहाँ क्लिक करके आप इसको रिमूव भी कर सकते हो एंड यहाँ पे डन करेंगे तो ये सेव आपके हो जाएंगे। तो इस तरह से फ्रेंड्स आपको स्मार्ट स्लाइड बार के अंदर ये फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको डुअल ऐप्स का भी सपोर्ट देखने को मिलेगा। तो आपको उसको करने के लिए पहले फोन की सेटिंग में जाके देखने को मिलेगा ऐप्स, यहाँ पर क्लिक करके आपको यहाँ ऐप क्लोनर पर क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे सभी ऐप्स आपके सामने होंगे जिनका आप इस फोन के अंदर क्लोन कर सकते हो। किस ऐप्स का क्लोन करना है उस पर आप इस तरह से क्लिक कीजिए एंड ऑन कीजिए। ऑन करते ही आपको यह कुछ टाइमिंग चलेगी, जिसके बाद चाहे तो आप इसका रीनेम कर पाएंगे। जैसे कि आपको फोन पे नाम से देखने को मिलेगा, आप चाहें इसको आप यहाँ पे इस तरह से अपना नाम देके भी इसको सेव करा सकते हैं। तो आपके नाम से ये आपकी एप्लीकेशन देखने को मिल जाएगी। तो जैसे कि मैंने इसको नाम दे दिया अपना, तो यहाँ पे आप जाके देखेंगे तो आपके नाम से ये ऐप्स देखने को मिल जाती है। तो इस तरह से फ्रेंड्स रीनेम भी यहाँ पे कर सकते हैं जो भी क्लोन आपने इस फोन के अंदर ऐप्स को किया हुआ है। जो फोन की स्क्रीन है आप यहाँ पे जब चेंज वगैरह करते हैं इसको तो यहाँ पे कोई भी ट्रांजैक्शन आपको शो नहीं होता। आप यहाँ पे ट्रांजैक्शन को ऐड कर सकते हो। यहाँ पे आपको जो एपड्रॉइड है यहाँ पे आप इसको हटा के अपने होम स्क्रीन पर सभी ऐप्स को भी लगा सकते हो। तो इन सबको करने के लिए आपको स्क्रीन पर टू फिंगर से पिंच इन करना होगा या साइड करने पर ट्रांजैक्शन देखने को मिलेगा। यहाँ क्लिक करेंगे तो अलग-अलग तरीके के आपको यहाँ पे बहुत सारे कंट्रोलर देखने को मिल जाते हैं, जिनको आप अच्छा लगता है आपको जो भी लगाना वो लगा के आप अप्लाई कीजिए, आपका ये सेट हो जाएगा। आप पेज को चेंज करने पे कुछ इस तरह से आपको सामने इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पे आपको ये लगाना है तो अपने हिसाब से इसको सेट कर सकते हैं। अब जैसे कि एक प्रॉब्लम भी आपके सामने फेस हो रही होगी, जैसे अपने ऐप्स को आप यहाँ पे यूज करते हैं तो डायरेक्टली आपका यहाँ पे एक कीबोर्ड ऑन हो जाता है। आप चाहें तो उसको भी हटा सकते हैं, अपने एपड्रॉइड का भी यूज कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको स्क्रीन पर टू फिंगर से पिंच इन करके यहाँ साइड करना होगा, मोड पर जाना होगा। मोड पर जाने के बाद आपको होम स्क्रीन मोड देखने को मिलेगा। यहाँ क्लिक करके आपको जो फीचर मिलता है डिस्प्ले कीबोर्ड वाला, ये इस तरह से डिसेबल करके इन यूज पर क्लिक करना है। आप अपने ऐप्स को ओपन करेंगे आपको कीबोर्ड शो नहीं होगा। इसके अलावा अगर आप चाहें तो यहाँ पे एपड्रॉइड का यूज हटा के इसको हमने स्टैंडर्ड में जो ऐप्स रहते हैं उनका यूज करना तो वो भी कर सकते हैं।
इसलिए फिर से आपको यही करना होगा, फिर से सेटिंग में जाना के यहाँ पे मोड पर जाना होगा, यहाँ होम स्क्रीन मोड पर क्लिक करके आपको स्टैंडर्ड मोड पर सेलेक्ट कर कर अप्लाई करके स्विच पर क्लिक करना है। तो डायरेक्टली सभी ऐप्स आपकी होम स्क्रीन पर शो हो जाएंगे, तो आपको कोई भी ऐप वगैरह यहाँ पे शो नहीं होगा। इस फोन के अंदर एक और फीचर आपको मिल जाता है डिस्प्ले कलर बूस्टेड का, तो आप उसको भी ऑन कर सकते हैं। तो इसमें आपको काफी ऐसे इनहांस फीचर मिलते हैं जिसमें आप अपनी वीडियो क्वालिटी को और ज्यादा इंप्रूव कर सकते हो। तो उसको इंप्रूव करने के लिए आपको पहले सेटिंग में जाके स्क्रॉल डाउन करना होगा, डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस ऑप्शन पर क्लिक कीजिए। यहाँ आपको देखने को मिलेगा स्क्रीन कलर मोड। इस पर जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे, जैसे कि यहाँ पे natural and pro mode. Pro mode पर क्लिक करके आप यहाँ पर देख सकते हो आपको और भी एडवांस फीचर मिल जाते हैं। तो यहाँ पे आप क्लिक करके अपने हिसाब से इसको और भी ज्यादा कूल एंड यहाँ पे वार्म कर सकते हो। तो अपने हिसाब से इसको कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ से वापस आने पे आपको देखने को मिलेगा वीडियो कलर बूस्ट। इस पर जब आप क्लिक करेंगे, इस फीचर को ऑन करेंगे तो जो भी वीडियो कंटेंट आप देखेंगे तो वहां पे आपको जो वीडियो क्वालिटी रहेगी वो एकदम इंप्रूव देखने को मिलेगी। इसके बाद यहाँ पे आप कलर जो आपके ऐप्स हैं उनको भी सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि आप जब क्लिक करेंगे तो जो जो ऐप्स आपके यहाँ सपोर्टेड रहेंगे वो आपको यहाँ देखने को मिल जाएंगे, या फिर आप यहाँ से डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हैं, जैसे कि आपका यूट्यूब है या फिर एम एक्स प्लेयर है, इन सबको आप यहाँ पे आके सेट कर लीजिए। तो जो भी वीडियो आप उसको उस ऐप्स के अंदर देखेंगे तो उसमें जो वीडियो आपको दिखाई जाएगी वो एकदम क्वालिटी रहेगी उस वीडियो की, वो एकदम कलरफुल एंड बूस्टेड देखने को मिलेगी। तो इस तरह से फ्रेंड्स इस फीचर का यूज करके इस फोन को और भी ज्यादा आप यूनिक कर सकते हैं और भी यूनिक तरीके से यूज कर सकते हैं। आशा करते हैं फ्रेंड्स इन सभी फीचरों के बारे में जान के आपको काफी ज्यादा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर पहली बार तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय एंड टेक।